हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। और आज का ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जो सिक्स सेवन एट में पढ़ते हैं और जिनका कंप्यूटर में एच टी एम एल चैप्टर है। मतलब कि आज मैं आप लोगों का एच टी एम एल चैप्टर शुरू करने वाला हूं और ये आज का पहला क्लास है, ठीक है ना। और ये स्कूल स्टूडेंट्स के लिए मैं बना रहा हूँ खासकर, ठीक है ना। तो सबसे पहला चीज़ कि आप फर्स्ट टाइम अगर सुन रहे होंगे कि एच टी एम एल क्या होता है, तो मैं यहाँ पे बता दूँ, H T M L. H T M L का फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है। अब लैंग्वेज मतलब ये एक भाषा है और ये किस प्रकार का भाषा है, ये मार्कअप भाषा है, ठीक है। मतलब इसको कुछ इस प्रकार से टैग के अंदर में लिखा जाता है। जैसे अभी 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 हम लोग थोड़ा देर में ही देखेंगे कि हम लोग इस प्रकार से लिखेंगे, यहाँ पे कुछ एच टी एम एल लिखेंगे एंड देन हम लोग हेड लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद में फिर हम लोग हेड को क्लोज करेंगे, उसके बाद में हम लोग फिर बॉडी, बॉडी को ओपन करेंगे, देन बॉडी को क्लोज करेंगे, then at last at the end of the document हम लोग एच टी एम एल को क्लोज करेंगे। तो ये इसका बेसिक स्ट्रक्चर है, इसको मैं अच्छा से एक्सप्लेन करूंगा। अभी जस्ट मैं आपको बता रहा था कि इस प्रकार से मार्कअप लैंग्वेज लिखा जाता है और ये सिंपल टेक्स्ट नहीं होता है। ये टेक्स्ट जो है ना, ये जो एच टी एम एल है, हेड है, बॉडी, इनका अपना एक मतलब होता है और ये मतलब को समझता कौन है, ये मतलब ब्राउज़र समझता है। कौन समझता है भाई? ब्राउज़र। अच्छा, ब्राउज़र क्या होता है आप लोगों को पता ही होगा। देखिए, जो वेब पेजेस होता है, जो वेब पेजेस होता है उस उनको खोलने के लिए जो सॉफ्टवेयर ज़रूरत पड़ता है हम लोगों को, तो उस सॉफ्टवेयर को हम लोग ब्राउज़र कहते हैं। जैसे वेब ब्राउज़र कहते हैं, जैसे कि गूगल क्रोमो हो गया, मोजिला फायरफॉक्स हो गया, इस तरह का सॉफ्टवेयर सबको हम लोग क्या कहते हैं, वेब ब्राउज़र कहते हैं। अब यहाँ पे एच टी एम एल का यूज़ क्या है, अगर आपके मन में भी क्वेश्चन अराइज हो रहा होगा कि भाई इस लैंग्वेज को हम लोग क्यों सीख रहे हैं, तो देखिए एच टी एम एल का काम क्या होता है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। H T M L is Define the web page structure, web page structure मतलब जैसे कि आप जो वेबसाइट देख रहे हैं, आप जो वेबसाइट देखते हैं ना, तो वो वेबसाइट होता क्या है, वो कलेक्शन ऑफ वेब पेजेस का होता है। मतलब एक वेबसाइट में बहुत सारा पेजेस होता है और उन पेजेस को हम क्या कहते हैं, उन पेजेस को हम वेब पेज कहते हैं, वेब पेज कहते हैं। और सारा वेब पेज जो होता है वो आपस में इंटरलिंक्ड होता है, they are connected each other, they are connected each other. और ये पूरा होल का अगर हम लोग बात करें तो इसे हम कह देते हैं वेबसाइट, इसे हम कह देते हैं वेबसाइट। तो इस प्रकार से आप बोल सकते हैं the document written in HTML document, eh, HTML language is known as a web page, and the collection of web page which are interlinked with each other is known as a website. ठीक है, उसके बाद में फिर और एक चीज़ यहाँ पे, तो HTML क्या करता है, स्ट्रक्चर डिफाइन करता है। मतलब ये जो वेब पेज बनता है ना, ये HTML, CSS, JavaScript, script that mean JS, इस प्रकार से और भी लैंग्वेजेस यूज होता है। बट जो प्राइमरी लैंग्वेज है, जो बेस तैयार करता है, वो HTML है। ठीक है, जो स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है वो HTML है। ठीक है, तो HTML से हम लोग वेब पेज का स्ट्रक्चर तैयार करते हैं, बस इतना आपको मालूम होना चाहिए। ठीक है, अब मैं इसको थोड़ा हटा रहा हूँ, तो यहाँ पे इसको मैं मिटा देता हूँ, और मिटाने के बाद अब HTML में हम लोग सीखेंगे क्या, तो हम लोग बात करेंगे एलिमेंट्स के बारे में, हम लोग बात करेंगे एलिमेंट्स के बारे में। ठीक है, lots of HTML present, lots of element present in HTML। ठीक है, और ये अलग-अलग HTML का अपना ही एक मतलब होता है जो वेब ब्राउजर समझ जाएगा। जैसे कि मैं एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूँ, मैं यहाँ पे ऐसे लिखा और उसके बाद ऐसे लिखा और एच वन लिखा। तो अब ये जो एच वन है इसे हम कहेंगे एलिमेंट, इसे हम कहेंगे एलिमेंट। और उसके बाद इसको बंद करने के बाद में अब मान लीजिए कि यहाँ मैं कुछ लिख देता हूँ, जैसे मैं यहाँ लिख देता हूँ हेडिंग, goes here, ठीक है। और फिर यहाँ पे एच वन को हम बंद कर देते, ये बंद कर देते, बंद कर देते, मैं बार बार बोल रहा हूँ तो इसका भी मैं बताऊँगा। पहले यहाँ पे समझ जाइए। तो यहाँ पे जो हम लोग एच वन लिखे ये एलिमेंट कहलाएगा, और उसी प्रकार से अगर इस पूरे चीज़ को मैं कहूँ तो ये एच टी एम एल टैग कहलाता है, ये एच वन टैग कहलाएगा। ये क्या टैग कहलाएगा? एच वन टैग, टैग, ठीक है ना। अब देखिए जब भी हम लोग इस प्रकार से लिखते हैं ना तो ये टैग कहलाता है, और ये ऐसे रहेगा तो इसको हम बोलेंगे ओपन टैग। इसको हम क्या बोलेंगे? Open tag. और जब ये यहाँ पे एक स्लैश आ जाता है ना तो इसे हम कह देते हैं क्लोज टैग। तो इस प्रकार से यहाँ पे हमारा एच वन टैग ओपन हुआ और यहाँ पे हमारा एच वन टैग क्लोज हुआ, और बीच में जो हम लोग लिख रहे हैं, मतलब बीच में आप जो भी कंटेंट लिखना चाहते हैं वो कहाँ आएगा? इन टैग के बीच में आएगा, इन टैग के बीच में आएगा। अब एक चीज़ और समझा देता हूँ, जैसे कि अभी यहाँ पे मैं अगर एच वन लिखता हूँ और उसके बाद में फिर यहाँ पे मैं अलाइन लिख देता हूँ और इक्वल टू इन्वर्टेड कॉमा देकर यहाँ अगर मैं सेंटर लिखूँ और फिर इसे मैं बंद कर दूँ, फिर आपको पता है यहाँ कंटेंट लिखना होगा और फिर यहाँ पे एच वन को बंद कर देना होगा, ठीक है ना। तो अब ये, जब भी कोई एलिमेंट में, कोई भी एलिमेंट में स्पेस देकर और कुछ भी आपको वर्ड नज़र आता है तो उस वर्ड को हम एट्रीब्यूट कहते हैं। उस वर्ड को हम क्या कहते हैं? एट्रीब्यूट कहते हैं। और एट्रीब्यूट का क्या होता है कि उसका एक वैल्यू होता है, एट्रीब्यूट का अलग-अलग प्रकार का वैल्यू होता है। जैसे अलाइन का यहाँ पे मैंने वैल्यू दिया है सेंटर, और ये ज़रूरी नहीं है कि हर एक एट्रीब्यूट का वैल्यू होता है, मगर ज़्यादातर जितना भी एट्रीब्यूट्स होता है एट्रीब्यूट देने के बाद में उनका वैल्यू भी हम लोग को देना होता है। तो इसको समझाने का मतलब था कि आप एलिमेंट्स किसको बोलते हैं वो समझ में आ गया होगा, और एट्रीब्यूट्स किसको बोलते हैं वो समझ में आ गया होगा, ठीक है। और टैग का बारे में जब मैं बात करूं तो जब भी हम एलिमेंट को इस प्रकार से लिखेंगे तो हम कहेंगे टैग, और ऐसा रहेगा तो इसे ओपन टैग से हम लोग बोलेंगे कि ये ओपन टैग है, और ऐसा रहेगा तो इसको हम बोलेंगे क्लोज टैग। ज़्यादातर एच टी एम एल में जितना भी हम लोग का एलिमेंट होता है वो ओपन और क्लोज टैग में लिखा जाता है, परंतु कुछ ऐसे भी एलिमेंट हैं जो अकेले आते हैं जिनको क्लोज करने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। जैसे कि हम लोग बी आर टैग देखेंगे जो कि लाइन ब्रेक करने का लिए यूज़ होगा, हम लोग एच आर टैग देखेंगे जो कि लाइन ड्रॉ करने के लिए यूज़ होता है, ठीक है। ये सारा चीज़ हम लोग अभी देखेंगे। तो I hope कि यहाँ तक आप सबको समझ में आया होगा। अब फिर से मैं इसको मिटा देता हूँ।
अब कंप्यूटर में जब आप एच टी एम एल सीखेंगे तो आपको दो सॉफ्टवेयर का ज़रूरत पड़ेगा, मतलब नीड ऑफ सॉफ्टवेयर। कौन-कौन सा सॉफ्टवेयर का नीड पड़ेगा? Need of software to learn H T M L. देखिए, पहला एक सॉफ्टवेयर आपको चाहिए टेक्स्ट एडिटर, टेक्स्ट एडिटर जिसमें हम एच टी एम एल का कोड लिखेंगे, और दूसरा सॉफ्टवेयर आपको चाहिए वेब ब्राउज़र। ठीक है, दूसरा क्या चाहिए आपको? Web browser. ये कोड लिखने के बाद में हमारा आउटपुट कैसा दिख रहा है, हमारा पेज कैसा दिख रहा है, उसको देखने के लिए हमको वेब ब्राउज़र चाहिए। तो एज ए टेक्स्ट एडिटर आज के इस क्लास में मैं यूज़ करने वाला हूँ नोटपैड, क्योंकि एज ए बिगनर आप सिक्स सेवन एट, मैंने पहले ही कोशिश किया कि सिक्स सेवन एट के बच्चों के लिए वीडियो बना रहा हूँ मैं, तो आप सब बिगनर हैं, तो इसीलिए जो भी बिगनर होता है, जो H T M L first time सीख रहा है, तो वो सबसे अच्छा होता है कि नोटपैड यूज़ किया जाए। और ब्राउज़र आप जो भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं प्रीफर करता हूँ कि आप गूगल क्रोम का यूज़ कीजिए, Google C H R O M E. और अगर गूगल क्रोम नहीं है आपके सिस्टम में तो कोई दिक्कत नहीं, आप कोई भी ब्राउज़र यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो हम लोग नोटपैड मतलब टेक्स्ट एडिटर में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एच टी एम एल का कोड लिखेंगे, एच टी एम एल का कोड लिखेंगे, और गूगल क्रोम में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग पेज को व्यू करवाएंगे। ठीक है, या फिर ऐसा कह लीजिए देखेंगे, या फिर ऐसा कह लीजिए कि डिस्प्ले करवाएंगे। और एक बात, जब भी आप कोई H T M L code को लिखने के बाद सेव, सेव करेंगे तो कोई भी नाम दीजिए, कोई भी नाम दीजिए, एनी नेम दीजिए आप अपना डॉक्यूमेंट का, मगर डॉट एच टी एम एल लिखना मत भूलिएगा। Dot H T M L, it is a extension of H T M L, it is a extension of H T M L. जब हम टेक्स्ट एडिटर में कोड लिखने के बाद डॉट एच टी एम एल लिखते हैं, तब जाके मेरा वो document H T M L file बनता है। अगर हम नहीं लिखेंगे तो वो H T M L file नहीं बनेगा। तो चलिए एक बेसिक स्ट्रक्चर जो है एच टी एम एल का वो हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे इस सब को मैं मिटा देता हूँ।
और उसके बाद में अब यहाँ पे देखिए मैंने पहले से ही यहाँ पे नोटपैड ओपन करके रखा है, आप सबको नज़र आ रहा होगा कि यहाँ पे मैंने नोटपैड ओपन करके रखा है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करने वाला हूँ, इसको मैं सेव कर दे रहा हूँ। देखिए तो फाइल में जाके यहाँ सेव में मैं क्लिक करूँगा और उसके बाद देखिए डेस्कटॉप में मैंने एक H T M L T U T S नाम का फोल्डर बनाया है, यहाँ पे इसको मैं सेव कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे इसका नाम मैं दे देता हूँ index dot H T M L और यहाँ पे मैं सेव में क्लिक कर दे रहा हूँ। तो ये फाइल मेरा उस फोल्डर में सेव हो गया है, ठीक है। मैं आपको फोल्डर में दिखा देता हूँ। तो देखिए ये मेरा एच टी एम एल टूट्स नाम का फोल्डर है और यहाँ पे देखिए मेरा file index dot H T M L है। अगर अभी मैं इसको ओपन करूँ, देखिए अगर इस फाइल को आप ओपन करना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट डबल क्लिक करेंगे तो अभी ये आपका ब्राउज़र में खुल जाएगा, ठीक है। लेकिन मैं आपको और एक तरीका बता रहा हूँ, आप राइट क्लिक करिएगा और राइट क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको ओपन विद दिखेगा, आप यहाँ जाइएगा और ओपन विद के बाद यहाँ पे देखिए मन चाहा वेब ब्राउज़र जिसमें आप खोलना चाहते हैं आप खोल सकते हैं, पहला चीज़। और दूसरा चीज़, अगर आप मान लीजिए कि यहाँ पे जो नोटपैड आप लिख रहे थे ये गलती से क्लोज हो गया है, है ना, और आप फिर से अपना कोड को एडिट करना चाहते हैं तो राइट क्लिक करके आप ओपन विथ में जाइएगा और ओपन विथ में जाके आप इस फाइल को फिर से नोटपैड में आप ओपन कर सकते हैं, फिर से नोटपैड में ओपन कर सकते हैं, ठीक है। आ गया। और उसके बाद अभी मैं आपको इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, यहाँ गया। हाँ, इसको मैं यहीं पे डबल क्लिक करता हूँ। आप मन चाह वेब ब्राउज़र में खोल सकते हैं। तो अभी ये खुल गया। अभी यहाँ कुछ भी दिख रहा है आप लोगों को? अभी हम लोग का वेब पेज में कुछ भी दिख रहा है? नहीं दिख रहा। क्यों नहीं दिख रहा? क्योंकि हम लोग अभी तक एच टी एम एल का कोई भी कोडिंग नहीं किए हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सबसे पहले एच टी एम एल लिखना होता है, ठीक है। इसका मतलब हुआ कि हमारा H T M L document यहाँ से शुरू हो रहा है। उसके बाद में हमारा जो एच टी एम एल document है वो दो पार्ट में डिवाइड होता है। एक पार्ट होता है उसका हेड, देखिए यहाँ पे मैंने हेड को ओपन किया और क्लोज किया, और दूसरा पार्ट होता है बॉडी, दूसरा पार्ट होता है बॉडी, ठीक है। और उसके बाद एकदम लास्ट में हम लोग एच टी एम एल को क्लोज कर देते हैं। तो this is the basic structure of H T M L. अभी भी अगर हम लोग इसको सेव करके जाएंगे तो कुछ भी हम लोग को देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है ना, कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। हाँ, हेड के अंदर में क्या होता है कि हेड के अंदर में हम लोग पेज का, हम लोग अपना वेब पेज का इंफॉर्मेशन देते हैं और टाइटल टैग जो होता है वो हेड के अंदर जाता है। जैसे मैं अगर यहाँ पे टाइटल लिखूं और यहाँ मैं लिख देता हूँ N I C T E D U और उसके बाद इस टाइटल को मैं बंद कर दूँ, टाइटल को बंद कर दूँ और बंद करने के बाद में देखिए पहले बार हम लोग सेव किए थे, लेकिन आप जितना बार इसको एडिट करेंगे, जितना कोड लिखेंगे, हर बार आपको इसको सेव करना होगा। आपको जस्ट फाइल में जाके सेव में क्लिक करिएगा, सेव एज नहीं, सेव में क्लिक करिएगा तो ये डॉक्यूमेंट फर्स्ट टाइम हम लोग जहाँ सेव किए थे ये कोड मेरा उसी फाइल में सेव हो जाएगा। और फिर अभी यहाँ पे जैसा कि वेब ब्राउज़र में हम लोग इस फाइल को खोल के रखे हैं ना, अभी यहाँ जाके हमको जस्ट रिफ्रेश करना है। अब जैसे रिफ्रेश किए तो यहाँ पे आप गौर करिए, देखिए यहाँ पे टॉप में, यहाँ पे आप टॉप में गौर करिए इस जगह देखिए क्या दिख रहा है आपको, N I C T E D U दिख रहा है ना, जो हम लोग कहाँ दिए थे, जो हम लोग यहाँ पे टाइटल में दिए थे, देखिए यहाँ पे जो हम लोग लिखे थे। तो इससे क्या समझ में आया कि आपको टाइटल बार में जो भी दिखाना होगा कहाँ लिखना होगा, यहाँ लिखना होगा। और एक चीज़ ध्यान क्या देना है आप लोगों को कि हेड के अंदर में ही हमारा टाइटल लिखना होगा, ठीक है। और देखिए हेड ऊपर में क्लोज हो जाएगा, हेड जो है वो आपका ऊपर में क्लोज हो जाएगा, ठीक है। और फिर बॉडी स्टार्ट होगा, ठीक है। देखिए ये हेड पार्ट और ये बॉडी पार्ट दोनों अलग अलग है। ये दोनों एच टी एम एल का H T M L divided into two part, जैसे मैंने आप लोगों को बता दिया है, ठीक है। अब उसके बाद में इस इनको मैं मिटा देता हूँ। अब बॉडी के अंदर में भी हम लोग कुछ लिख के देख लेते हैं। जैसे नॉर्मली सबसे पहला टैग जो ज़्यादातर आपके बुक में आप लोग देखे होंगे, जब भी आप basic structure of H T M L देखते होंगे तो होता है H one. H one tag का यूज़ हम लोग हेडिंग देने का काम करते हैं। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे मैं लिखना चाहता हूँ national institute of computer techno technology, और उसके बाद इसको मैं बंद कर दे रहा हूँ एच वन को, ठीक है। और उसके बाद फिर मैं पी टैग भी दिखाता हूँ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ये पाथ ऑफ एजुकेशन, और फिर यहाँ पे इसको मैं बंद कर देता हूँ। एंड then फिर से यहाँ पे फाइल में जाके हम लोग इसको सेव करेंगे एंड then again हम लोग यहाँ आएंगे और इसको रिफ़्रेश करेंगे। तो देखिए यहाँ पे अब हम लोगों को जो हम लोग हेडिंग टैग में लिखे थे ना, national institute of computer technology देखने को मिलेगा और उसके बाद में ए पाथ ऑफ एजुकेशन ये भी देखने को मिलेगा। ठीक है, तो आज का क्लास में हम लोग इतना ही देखेंगे। और अगर आप सबको मेरा ये आज का क्लास पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करिए, और अगर इसी तरह से आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाता रहूं तो प्लीज़ कमेंट करिए, मैं और वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड करूंगा।